जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने YouTube channel Atul Tech Bazaar में। रिसेंटली लॉन्च हुई realme की चार डिवाइसेस हमारे पास में, जिसमें NARZO 70 Turbo डिवाइस काफ़ी पॉपुलर हो चुकी है। वैसे भी इसका First Sale नहीं हुआ है, लेकिन प्राइस काफ़ी एग्रेसिव, अंडर 15 के आपको ये डिवाइस मिल जाती है। बहुत से यूज़र्स ने डिमांड की थी कि इसका फुल बैटरी ड्रेनिंग टेस्ट लाया जाए, तो हमने सोचा कि और भी डिवाइस को इंक्लूड कर लेते हैं। तो सबसे पहले हमारे पास में NARZO 70 Turbo डिवाइस, इसके बाद realme 13 Plus 5G device, realme 13 5G device और realme 13 Pro 5G device. ये चारों ही डिवाइस काफ़ी बढ़िया प्राइसिंग के साथ में लॉन्च हुई है। NARZO 70 Turbo, realme 13 Plus, realme 13 5G device में 5000 mAh की बैटरी मिलती है। realme 13 Pro डिवाइस में 5200 mAh की बैटरी प्रोवाइड की गई है। नार्जो टर्बो में 45 वाट की फास्ट चार्जिंग मिलती है। realme 13 Plus में 80 वाट और realme 13 5G 13 Pro में 45 वाट की चार्जिंग प्रोवाइड की गई है। वैसे ये चारों ही डिवाइस realme UI 5.0 Android 14 update के साथ में आती है। टर्बो और प्लस में Dimensity 7300 एनर्जी वाला प्रोसेसर प्रोवाइड किया गया है। realme 13 5G device में Dimensity 6300 और realme 13 Pro में Snapdragon 7s Gen 2 वाला प्रोसेसर मिलता है। यहाँ पे फुल बैटरी ड्रेनिंग टेस्ट हम करने वाले हैं। चलिए देखते हैं किसका परफॉर्मेंस बेहतर मिलता है। बैटरी ड्रेनिंग से पहले रूम का टेम्परेचर 30.7 है। नार्जो टर्बो का बैक साइड का जो टेम्परेचर है 31.0 डिग्री सेल्सियस, 13 प्लस का 31.2, 13 5G डिवाइस का 31 और realme 13 Pro का 31 डिग्री सेल्सियस है। फ्रंट से टेम्परेचर देखिए तो नार्जो का 31.2, 31.5 realme 13 Plus और realme 13 और 13 Pro का 31.3 डिग्री सेल्सियस है। यहाँ पे टेस्ट स्टार्ट करने से पहले आपको बता दें, फुल ब्राइटनेस और 50% वॉल्यूम पे हम ये टेस्ट करने वाले हैं। इसके अलावा सबकी बैटरी आपको दिखा दें 100% है। realme 13 Pro की 99 हो गई है, बट इससे भी हम यहाँ पे मेकअप कर लेंगे आगे। वैसे यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले AnTuTu बेंचमार्क स्कोर चेकआउट करा देते हैं। चारों ही डिवाइस का, दोनों डिवाइस जो फ्रंट में रखी हुई है इसका साढ़े सात लाख के आसपास AnTuTu बेंचमार्क स्कोर मिलता है। 13 का साढ़े चार लाख और साढ़े छह लाख से ज़्यादा 13 प्रो का। सभी डिवाइस की बैटरी अब 100% है। 13 प्रो का भी हमने मेकअप कर लिया, आप जूम करके भी देख सकते हो। हाफ ओवर तक यहाँ पे हम AnTuTu बेंचमार्क स्कोर ऐप को रन करेंगे। AnTuTu बेंचमार्क स्कोर किसी भी मोबाइल के जो परफॉर्मेंस है उसको पीक लेवल तक ले जाता है, इसलिए फर्स्ट यहाँ पे हम हाफ ओवर तक AnTuTu बेंचमार्क स्कोर ऐप को रन करेंगे और इसके बाद चेकआउट कराएंगे आपको बैटरी। वैसे 1 आवर अगर करते तो काफ़ी मोबाइल हीटअप हो सकता था, इसलिए दोस्तों यहाँ पे हमने हाफ आवर सोचा। हाफ आवर के बाद थोड़ा सा कट एंड फास्ट फॉरवर्ड किया है ताकि जल्दी से रिजल्ट मिल सके। Half hour AnTuTu benchmark score run करने के बाद जो स्कोर आता है बैटरी परसेंटेज आप देख सकते हो 92, 92, 92 और 91 realme 13 Pro डिवाइस का। इस टेस्ट के बाद NARZO 70 Turbo डिवाइस का टेम्परेचर 40.2 डिग्री सेल्सियस आता है। realme 13 Plus का 42.5 डिग्री सेल्सियस, 13 का 39.2 और 13 Pro का 40.3 डिग्री सेल्सियस। तो सबसे ज़्यादा टेम्परेचर 13 प्लस का बढ़ा है और सबसे कम 13 का। बैटरी लेवल एक दो परसेंट इधर उधर हो गया है। वैसे इस टेस्ट को रन करने के बाद NARZO 70 Turbo device 8% battery drain करता है, 9% realme 13 plus, realme 13 8% और 10% realme 13 Pro में बैटरी ड्रेन होता है। अगला ऐप जो हम रन करने वाले हैं वो सीपीयू थ्रोटलिंग ऐप है। इस ऐप के थ्रू ये पता चल जाता है गेमिंग मल्टीटास्किंग अगर आप कर रहे हो तो सीपीयू को कितना थ्रोटल, कितना स्ट्रगल करना पड़ता है। वैसे एंटुटू बेंचमार्क स्कोर में जो टेम्परेचर आया है वो काफ़ी स्टेबल टेम्परेचर हम बोल सकते हैं, काफ़ी मेंटेन टेम्परेचर है। थोड़ा सा हमने यहाँ पे कट एंड फास्ट फॉरवर्ड किया है। ऑलमोस्ट हमारे यहाँ पे वन आवर हो जाते हैं, जिसमें हाफ आवर हमने सीपीयू थ्रोटलिंग ऐप को रन किया है। और फाइनली तो यहाँ पे इस ऐप को रन करने के बाद अगर परसेंटेज देखें तो 85, 85, 85 और 84 realme 13 Pro device का यहाँ पे स्कोर आता है। इस ऐप को रन करने के बाद क्विकली यहाँ पे टेम्परेचर भी चेकआउट करते हैं। NARZO 70 Turbo का 40.7 डिग्री सेल्सियस, 40.8 डिग्री सेल्सियस प्लस का 38.9, 13 का और 40.7 13 Pro डिवाइस का यहाँ पे टेम्परेचर आता है। और इस टेस्ट को रन करने के बाद NARZO 70 Turbo डिवाइस में 7% बैटरी ड्रेन होता है, 13 प्लस में 7%, 13 में भी 7% और 13 Pro डिवाइस में भी 7% बैटरी ड्रेन होता है। बैटरी ड्रेनिंग के लिए हम जो टेस्ट कर रहे हैं ये एक्सट्रीम लेवल पे कर रहे हैं और डेली लाइफ में जो ऐप हम यूज़ करते हैं उसी के अकॉर्डिंग कर रहे हैं। तो वन आवर तक यहाँ पे हम शॉर्ट रन करने वाले हैं, क्योंकि शॉर्ट और रील आजकल की डेली लाइफ में काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत हो चुकी है। वन आवर तक हम यहाँ पे जो है शॉर्ट रन करके देखेंगे यूट्यूब में, और इसके बाद दोस्तों चेकआउट कराएंगे आपको बैटरी के हालचाल। तो थोड़ा सा अगेन से हमने कट एंड फास्ट फॉरवर्ड किया है। आफ्टर वन आवर यहाँ पे शॉर्ट रन करने के बाद जो स्कोर आता है 79, 81, 76 और 79% realme 13 Pro डिवाइस का यहाँ पे स्कोर आता है। एंड क्विकली टेम्परेचर भी चेकआउट करते हैं। NARZO 70 Turbo डिवाइस का 36.2, 34.6 realme 13 plus का 36.9, realme 13 और 35.7 डिग्री सेल्सियस realme 13 Pro डिवाइस का टेम्परेचर आता है। इस टेस्ट को रन करने के बाद जो बैटरी ड्रेन हुआ है उसमें NARZO 70 Turbo device 6%, 13 plus 4% only, 13 9% और 13 Pro 5% ओनली बैटरी ड्रेन करता है। तो डेली लाइफ में गेमिंग भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है और यहाँ पे हम अब टू आवर की तगड़ी गेमिंग करने वाले हैं, बीजीएमआई गेमिंग। उससे पहले ग्राफिक्स दिखा दे। यहाँ पे टर्बो जो डिवाइस है और 13 प्लस डिवाइसेस में एक्सट्रीम प्लस का ऑप्शन मिलता है। 90 एफपीएस की गेमिंग कर सकते हो 13 में, 40 एफपीएस की गेमिंग और 13 Pro में एक्सट्रीम का ऑप्शन मिलता है, इसलिए 60 एफपीएस तक की गेमिंग आप यहाँ पे कर सकते हो। NARZO 70 Turbo और realme 13 plus 5G device गेमिंग डिवाइस है, लेकिन एग्रेसिव प्राइसिंग NARZO 13 Pro की मिल जाती है और इसमें आप 90 एफपीएस की BGMI, PUBG gaming, Free Fire और सीओडी गेमिंग आसानी से कर सकते हो। इसका गेमिंग टेस्ट भी अवेलेबल है, चार्जिंग टेस्ट भी आप चेकआउट कर सकते हो। थोड़ा सा कट एंड फास्ट फॉरवर्ड किया है यहाँ पे टू आवर की गेमिंग के बाद NARZO 70 Turbo device 54%, 33 पे realme 13 Plus, realme 13 43% और 50% पे 13 Pro डिवाइस आती है। यहाँ पे क्विकली टेम्परेचर देखिए तो 37.3, 37.9 और 38.6 और 38.2 realme 13 Pro device का टेम्परेचर है। सो भाई ऑलमोस्ट टू आवर की तगड़ी गेमिंग करने के बाद भी यहाँ पे आपने टेम्परेचर देखा होगा 37 38 के आसपास आ रहे हैं, अंडर 40 डिग्री सेल्सियस के आसपास। इसका सबसे बड़ा रीजन है चारों ही डिवाइस में स्टेनलेस स्टील वीसी कूलिंग का सपोर्ट मिलता है और हीटअप यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा कम होता है। इसी तरह से यहाँ पे आप बढ़िया तगड़ी गेमिंग इन चारों ही डिवाइस में कर सकते हो। बैटरी ड्रेन अगर देखें तो नार्जो में 25%, realme 13 Plus में 28%, realme 13 5G device में 33 और 29% realme 13 Pro device में बैटरी ड्रेन होता है। नेक्स्ट दोस्तों वन आवर तक यूट्यूब में वीडियो प्ले करेंगे। नॉर्मल वीडियो से पहले यूट्यूब वीडियो क्वालिटी चेकआउट कराया तो नार्जो realme 13 Plus और 13 Pro में आपको 4K HDR तक का सपोर्ट यूट्यूब में मिलता है और 2K video watch कर सकते हो 13 5G device में। डेली लाइफ में हम यूट्यूब में मूवी वगैरह देखते हैं, बहुत सारे वीडियोस वगैरह चेकआउट करते रहते हैं। मेन चीज़ ये है कि शॉर्ट या फिर रील और यूट्यूब का जो यूज़ है वो डेली लाइफ में काफ़ी ज़्यादा रहता है, इसलिए वन आवर तक हमने यहाँ पे सोचा कि यूट्यूब वीडियो रन करते हैं। अगेन से दोस्तों हमने थोड़ा सा कट एंड फास्ट फॉरवर्ड किया ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो सके। One hour YouTube video play करने के बाद जो स्कोर आता है NARZO 70 Turbo device 47%, realme 13 Plus device 45%, 33 पे realme 13 5G device और 45 पे realme 13 Pro। Narzo का टेम्परेचर 37.1 डिग्री सेल्सियस, realme 13 Plus का 37.6, 13 का टेम्परेचर 37.9 और 13 Pro का टेम्परेचर 36.1 डिग्री सेल्सियस आता है। इतने ज़्यादा वीडियो रन करने के बाद भी आप टेम्परेचर देख सकते हो काफ़ी वेल मेंटेन किया हुआ है। So one hour YT video run करने के बाद NARZO 70 Turbo में 7%, realme 13 Plus में 8%, 10% बैटरी 13 और 13 Pro में 5% बैटरी ड्रेन होता है। सो भाई चारों ही डिवाइस में काफ़ी बढ़िया कैमरा फीचर्स मिल जाते हैं और डेली लाइफ में हम कैमरे से वीडियोस और फोटोज लेते ही रहते हैं। तो यहाँ पे हमने सोचा कि वन आवर तक नॉर्मल वीडियो रन करते हैं। चारों ही डिवाइस में ten eighty P thirty F P S common था, तो ten eighty P thirty F P S पे हमने वन आवर तक वीडियो रन करने की सोची। और यहाँ पे दोस्तों अगेन से थोड़ा सा कट एंड फास्ट फॉरवर्ड कर दिया है ताकि क्विकली हमें यहाँ पे रिजल्ट मिल सके। आप चारों ही डिवाइस में देख सकते हो वन आवर तक यहाँ पे हमने वीडियो प्ले किया है। और अच्छी बात यह है कि कोई भी डिवाइस यहाँ पे वीडियो में रीबूट नहीं हुई है हीटअप की वजह से। काफ़ी अच्छे तरीके से वन आवर का वीडियो यहाँ पे चारों डिवाइस ने कंप्लीट किया है। तो फाइनल स्कोर दोस्तों इस टेस्ट के बाद 31, 30, 80%, 18% और 30% पे 13 प्रो डिवाइस है। क्विकली टेम्परेचर चेकआउट कर लेते हैं। NARZO 70 Turbo device 42.1 degree Celsius, 13 plus device 43.2 degree Celsius, 13 5G device 42.6 degree Celsius और 13 प्रो में 42.4 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर आता है। भाई वीडियो जब रिकॉर्ड हम करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा हीटअप होता है, तो थोड़ा सा यहाँ पे आप देख सकते हो 40 के ऊपर चले गया, बट 45 के ऊपर कोई भी नहीं गया है, इसलिए बोल सकते हैं कि काफ़ी बढ़िया रिजल्ट यहाँ पे मिलता है। बैटरी रेंज अगर देखिए तो NARZO 70 Turbo में 16%, realme 13 Plus में 15, realme 13 में 15 और 15% बैटरी रेंज realme 13 Pro device में होता है। तो भाई अब वन आवर की कैजुअल गेमिंग करने वाले हैं। यहाँ पे हमने टेम्पल रन गेम को सिलेक्ट किया है क्योंकि नॉर्मल गेम भी हम डेली लाइफ में खेलते रहते हैं। बहुत से यूजर्स ऐसे हैं जिसको पबजी बीजीएमआई जैसे हार्डकोर गेम नहीं आता है, कैजुअल गेमिंग को भी हम यहाँ पे टाइम देते हैं। वन आवर का आफ्टर वन आवर चेकआउट करते हैं। सो क्विकली चेकआउट करने के लिए यहाँ पे हमने थोड़ा सा अगेन से fast forward and cut out किया है। यहाँ पे वन आवर कैजुअल गेमिंग के बाद बैटरी परसेंटेज 24, 24, 9 एंड 25% पे realme 13 Pro का बैटरी परसेंटेज आ जाता है। यहाँ पे चेकआउट कर लेते हैं क्विकली। टेम्परेचर 37.6, 38.5, realme 13 39.3 और 37.7 13 प्रो डिवाइस का टेम्परेचर मिलता है। बैटरी ड्रेन अगर देखें तो NARZO 70 Turbo device में 7% बैटरी ड्रेन होता है, realme 13 Plus में 6%, realme 13 में 9 और 13 प्रो में 5% बैटरी ड्रेन होता है। अब दोस्तों जब तक यहाँ पे मोबाइल डेड नहीं होता हम अगेन से एंटुटू बेंचमार्क स्कोर ऐप को रन करने वाले हैं। एंड सबसे कम बैटरी यहाँ पे realme 13 5G device की ही बची है और सबसे पहले विकेट भी इसी का गिरने वाला है। तो हम थोड़ा सा वेट किया और यहाँ पे आप देख सकते हो seven hour twenty eight minute, approximately seven hour thirty minute भी बोल सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे realme 13 5G device सबसे पहले डेड हो जाता है एंड अच्छा बैटरी बैकअप इस डिवाइस में यहाँ पे मिल जाता है। नेक्स्ट दोस्तों नंबर आता है realme 13 Pro device का और यहाँ पे भी देख सकते हो 2% बैटरी ड्रेन और 1% बैटरी ड्रेन करने के लिए भी काफ़ी ज़्यादा वेट करना पड़ा। ऑलमोस्ट यहाँ पे 8 आवर 12 मिनट के बाद यहाँ पे realme 13 Pro device है वो भी डेड हो जाता है। इसमें भी काफ़ी बढ़िया 8 आवर के आसपास का टोटल बैटरी बैकअप मिला। अब बचे realme NARZO 70 Turbo device और 13 प्लस टर्बो डिवाइस, और ये सेम ही यहाँ पे 5000 एम एच की बैटरी इसमें मिलती है और सेम ही टाइमिंग पे दोनों ही डिवाइस आप देख सकते हो ऑलमोस्ट डेड हो गई है। और इसका जो टोटल टाइमिंग आया है eight hour nineteen minute, eight hour twenty minute approximately यहाँ पे बोल सकते हैं बैटरी बैकअप इन दोनों ही डिवाइस का मिलता है, जो कि यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे रहे हैं। सो, ऐसा नहीं है कि आपको भी आपके मोबाइल में 8 आवर के आसपास का बैटरी बैकअप मिलेगा। ये हमने एक्सट्रीम टेस्ट किया था, एक्सट्रीम एक्सट्रीम टेस्ट भी इसे बोल सकते हैं, क्योंकि हमने काफ़ी हैवी ऐप को रन किया। ऑलमोस्ट यहाँ पे एंटूटू बेंचमार्क स्कोर ऐप को डेढ़ घंटे इन मोबाइल ने रन किया, जो कि काफ़ी हैवी ऐप है। वैसे दोस्तों इन चारों ही डिवाइस में 8 आवर्स से दुगना तिगुना चौगुना बैटरी बैकअप मिल सकता है। चारों ही डिवाइस के रिगार्डिंग डीप वीडियो हमने बनाया चैनल पे, डिस्क्रिप्शन बॉक्स एंड स्क्रीन पे आपको सारी लिंक्स मिल जाएगी। चारों ही डिवाइस अच्छी प्राइसिंग के साथ में लॉन्च हुई है, बट NARZO 70 Turbo device जो है वो काफ़ी एग्रेसिव प्राइसिंग के साथ में लॉन्च हुई है। अंडर 15 के इसका base variant six G B one twenty eight G B इतने सारे फीचर्स के साथ में मिल जाता है। इसकी First Sale 16 Sep 12 Noon को Amazon और realme.com में होने वाली है। वैसे इन चारों डिवाइस के रिगार्डिंग अगर आपके कोई डाउट कोई क्वेश्चन है, सिंपली आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। फिलहाल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद बोलते रहिए, वंदे मातरम।